दोस्तों, अभी बिहार में जिला स्तर की दो नई भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है वो भी शुरू कर दिए गए हैं। कैसे आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, कौन लोग आवेदन कर पाएंगे, किन पदों पर बहाली है, तमाम जानकारी इस video में आपको बताई जाएगी। और इस बहाली में कोई भी आपको पैसा नहीं लग रहा है, साथ ही साथ इस बहाली में कोई आपका एग्जाम भी नहीं होगा। आपकी सिलेक्शन प्रक्रिया आपके नंबर के आधार पर होगा, आपके मार्क्स के आधार पर किए जाएंगे। फिलहाल पूरी जानकारी के लिए अपने स्क्रीन पर चलकर नोटिफिकेशन दिखाते हैं और बताते हैं कि कैसे इसके लिए आपको अप्लाई करना होगा।
दोस्तों, बिहार में जिला स्तर की दो नई भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। दोनों भर्ती जो होने वाली है ये समस्तीपुर जिले से निकाली गई है, लेकिन आप किसी भी राज्य से आते हैं या आप किसी भी जिले से आते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दोनों भर्ती के बारे में पूरी जानकारी आपको बताएंगे कि ये भर्ती किस पद पर है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, इसमें सैलरी क्या होगी, आपकी उम्र सीमा क्या होगी और आपकी चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा। तमाम जानकारी मैं आपको इस video में बताने जा रहा हूं। आप अंत तक जुड़े रहिएगा, पूरी जानकारी आपको मिल पाएगी। इसके लिए सबसे पहले samastipur dot N I C dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा और यहीं पर आएंगे तो एक ऑप्शन आपको मिलता है नोटिस का, जिसमें एक ऑप्शन मिलता है रिक्वायरमेंट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे दो नोटिफिकेशन जारी किए गए, एक नोटिफिकेशन 20/1/2024 के डेट में जारी किए गए जो यहाँ से डाउनलोड करेंगे और इसका अंतिम तिथि 20 फरवरी 2023 तक रखे गए हैं। दूसरा नोटिफिकेशन 18 जनवरी 2024 के डेट में जारी किए गए हैं और इसके लिए आवेदन 1 फरवरी 2024 तक आपके चलने वाले हैं। यहीं से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों भर्ती के बारे में आपको पहले पूरी जानकारी बताते हैं ताकि आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और पूरी जानकारी आप समझ भी सकते हैं। जैसे पहला जो बहाली है समाहरणालय समस्तीपुर के द्वारा निकाला गया है, वन स्टॉप सेंटर, जो कि महिला एवं बाल विकास निगम समस्तीपुर के द्वारा जारी किए गए हैं। विज्ञापन संख्या देखेंगे जीरो वन स्लैश दो हज़ार तेईस चौबीस दिए गए हैं। इसमें बताया गया है कि प्रधान निर्देशक महिला एवं बाल विकास निगम बिहार पटना के पत्रांक यहाँ पर दिए गए हैं। इसके आलोक में जो मिशन शक्ति के अंतर्गत वन स्टॉप सेंटर के सफल क्रियान्वयन हेतु संविदा पर आधार पर जो पदे हैं उसको निकाला गया है। इसमें जो इच्छुक भारतीय नागरिक है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। भारतीय नागरिक बताया गया तो ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि बिहार के कैंडिडेट ही आवेदन कर सकते हैं। जो क्वालिफिकेशन बताया गया है उसको अगर आप पूर्ति करते हैं आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसमें देखिए पद जो रखे गए हैं मनो सामाजिक परामर्शी का है, ये पद सिर्फ महिलाओं के लिए आरक्षित है, इसकी जानकारी दे दी गई। एक सीटों पर यह बहाली है। इसमें आपकी शैक्षणिक योग्यता जो मांगी गई है, मनोविज्ञान में या तंत्रिका विज्ञान में आपकी स्नातक होना जरूरी है और इसमें कार्य अनुभव भी मांगे गए हैं, तभी आपको यहाँ पर प्राथमिकता पहले मिलेगा। जिनके पास कार्य अनुभव नहीं होगा उनको हो सकता है प्राथमिकता मिले। अगर जो लोग कार्य अनुभव नहीं लगाते हैं, बिना कार्य अनुभव वाला ही पूरा आवेदन आता है, तो बिना कार्य अनुभव वाला को भी मौका इसमें मिल सकता है। यहाँ पर बताया गया है कि कार्य अनुभव जैसे महिला स्वास्थ्य के मुद्दे पर सरकारी या गैर सरकारी परियोजना कार्यक्रम में जिला स्तर पर कार्य करने का तीन वर्षों का आपके पास अनुभव है तो प्राथमिकता पहले आपको मिलेगी। उम्र की जानकारी दिए गए है कि मैक्सिमम जो आपकी उम्र होगी वो बयालीस वर्ष होगा। सैलरी आपकी बाईस हजार इसमें रखा गया है। अगला जो पद इसमें रखा गया है कंप्यूटर ज्ञान युक्त कार्यालय सहायक का है, जिसमें बताया गया है कि आपकी योग्यता जो है कंप्यूटर या आईटी में डिप्लोमा होना चाहिए। कंप्यूटर का मतलब ये है कि अगर आपने डीसीए भी किया होगा फिर भी आप इसके लिए पात्र होंगे, लेकिन आपके पास जो है कार्य अनुभव भी होना चाहिए। कार्य अनुभव किस प्रकार का मांगा गया है? डाटा प्रबंधन या जो दस्तावेजीकरण होता है, वेब आधारित रिपोर्ट होता है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होता है, इस, इस प्रकार का जो काम आपने किया होगा किसी सरकारी, गैर सरकारी या आईआईटी संस्थान में तीन सालों तक, तो आप इसमें फॉर्म भरेंगे, प्राथमिकता आपको मिलेगा। बयालीस साल आपकी मैक्सिमम उम्र होगी, मिनिमम अठारह है। सत्रह हजार रुपये इसमें आपको सैलरी दिए गए हैं। उम्र के बारे में बताया गया अठारह वर्ष मिनिमम है, अधिकतम जो है बयालीस वर्ष रखा गया है। साथ ही साथ कर्मियों को नियमानुसार मूल मानदेय के अतिरिक्त जो है ईपीएफ और ईएसआई भी देय होगा। यह जो भर्ती है संविदा पे आधारित है, तो कभी भी आपको निकाला जा सकता है। परमानेंट जॉब आप इसको नहीं मान सकते हैं। सरकारी जो नौकरी है उस प्रकार की दावा आप नहीं कर सकते हैं। इन पदों पर जो आवेदन करेंगे उनका जो शैक्षणिक योग्यता है, कार्य अनुभव है, इसके आधार पर ही आपका अंतिम मेधा सूची जो है बनाई जाएगी और इसे इनके वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। यहाँ पर बताया गया कि कार्य अनुभव में जो सरकारी विभाग, संस्थान या कार्यालय में कार्य अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी होंगे उनको पहले प्राथमिकता दी जाएगी, उसकी भी जानकारी यहाँ पर दिए गए हैं। कार्य अनुभव को लेकर जो भी आपका अनुभव प्रमाण पत्र है उसको प्रस्तुत आपको करने होंगे। चयन प्रक्रिया के बारे में बताया गया कि चयन प्रक्रिया जो आपकी होंगे मेरिट बनने के बाद जो योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी होंगे उनका एक इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू में भाग लेने वाले जो अभ्यर्थी होंगे, जो इंटरव्यू में सफल घोषित किए जाएंगे, उन्हीं अभ्यर्थियों को इसमें चयन किया जाएगा। इसकी जानकारी आपको ईमेल आईडी या जिला एनआईसी के जो वेबसाइट है इस पर इसकी जानकारी आपको दे दी जाएगी। जो इच्छुक उम्मीदवार है, चाहते हैं इन पदों के लिए आवेदन करना, तो विज्ञापन प्रकाशित के तिथि से पंद्रह दिनों के अंदर में अपना आवेदन विहित पत्र और शैक्षणिक योग्यता एवं जो अनुभव मांगे गए हैं उन तमाम प्रमाण पत्र को अपना एक फोटोकॉपी कराकर नीचे में आपको अपना साइन कर कर क्या करना है, इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना होगा। ये ईमेल आईडी है, इस पर ही आपको ये सभी दस्तावेजों को और इसका फॉर्म भरकर आपको ईमेल कर देना है। इसके बाद जो फॉर्म आप भरेंगे उसका प्रिंट निकालकर अपने पास सुरक्षित रख लेना है, क्योंकि इसी फॉर्म को जब अंत में आपका जब सिलेक्शन होगा तो उससे देखा भी जाएगा। एक और बहाली जो निकाली गई है समस्तीपुर जिला से ही, जिला hub for empowerment of women के द्वारा ये भर्ती निकाली गई है, जिसमें जो पद देखेंगे चार अलग अलग प्रकार के पद है, जिसमें आप देखेंगे साक्षरता में जो विशेषज्ञ है उनका एक पद है, जिसमें आपकी जो उम्र है पुरुष के लिए मैक्सिमम सैंतीस वर्ष, महिलाओं के लिए चालीस वर्ष है। इसमें जो आपकी योग्यता मांगी गई अर्थशास्त्र में आपने जो है पीजी किया होगा अर्थशास्त्र में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास अनुभव भी होनी चाहिए। इक्कीस हज़ार रुपये इसके लिए सैलरी है। लेखा सहायक के लिए एक सीट है, इसमें सोलह हज़ार रुपये सैलरी है। आपका स्नातक होना चाहिए बीकॉम में और अनुभव होना चाहिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद है, जिसमें आपके कंप्यूटर में जो है डिग्री होनी चाहिए और अगर आपने आईटी में स्नातक किया है फिर भी फॉर्म को भर सकते हैं और आपके पास भी तीन साल का अनुभव होना चाहिए। तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी है। एमटीएस के लिए सिर्फ दसवीं पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। बारह हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। इसमें भी ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अलग अलग कैटेगरी में एज में भी आपको छूट दिए गए हैं। इसमें भी जो रूल हमने आपको बताया वो तमाम रूल को इसमें भी लागू किया गया है। इसके लिए भी जो लोग आवेदन करना चाहते हैं ये इनका ईमेल आईडी दिया गया है, इस ईमेल आईडी पर इनका फॉर्म भरकर आपको भेजना होगा। अब इस भर्ती का फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, तो फॉर्म जो है इनके ही वेबसाइट पर जब आप आएंगे डाउनलोड करेंगे नोटिफिकेशन, दोनों नोटिफिकेशन तो एक में नहीं दिया गया है, इस वाले में आपको फॉर्म मिल जाएगा। इसी फॉर्म को आप भरेंगे अगर उसके लिए भी अप्लाई करते हैं तो विज्ञापन संख्या दोनों भर्ती का अलग अलग है। आप ऊपर में ही देखेंगे तो आपको विज्ञापन संख्या देखने को मिलता है। जैसे इस भर्ती का विज्ञापन संख्या ये है और एक और भर्ती है उसका विज्ञापन संख्या कुछ और है, तो वो विज्ञापन संख्या डालिएगा। आप अपना नाम, आ, किस पद के लिए आप अप्लाई करते हैं, अपना पद का नाम डालेंगे, अपना नाम, जन्म तिथि, माता का नाम, पिता का नाम, अपना आधार संख्या, आपका जो भी पता है वो डालेंगे, अपना फोटो डालेंगे और यहाँ पर अपना साइन करेंगे। बाकी यहाँ पर अपना जो है कैटेगरी बतानी है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, जो भी योग्यता आपके पास होगा उन तमाम जानकारी को बताएंगे, अनुभव होगा उससे बताएंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हैं, भेज रहे हैं, ईमेल कर रहे हैं, उन तमाम डॉक्यूमेंट को आपको बताना है। यहाँ पर डेट लिखना है कब फॉर्म को आप ईमेल कर रहे हैं और अपना साइन यहाँ पर करना है। बाकी इन सभी फॉर्म को भरने के बाद आपको ईमेल आईडी जो हमने बताया दोनों पोस्ट के लिए अलग अलग ईमेल आईडी है, अलग अलग ईमेल आईडी पर इस फॉर्म को आप भेजिएगा और जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर लिख रहे हैं उन डॉक्यूमेंट को भी अटैच कर कर आपको भेज देनी है और इस फॉर्म को अपने पास सुरक्षित रख लेना है। तो इस प्रकार आपकी बहाली प्रक्रिया होने वाली। जो इच्छुक उम्मीदवार है, जो योग्यता की पूर्ति करते हैं दोनों भर्ती के लिए आप देख लीजिएगा, जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं आप अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी इस भर्ती के बारे में बताया। मैं आशा करता हूं ये जानकारी आपको बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए और इस प्रकार की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ Whatsapp Channel से जरूर जुड़े। हर अपडेट वहां पर सबसे पहले शेयर कर दिया जाता है।